प्लांट्स ये प्लांट्स में पाई जाते हैं या ऐसी जगे जहां का टेंपरेचर हाई रहता है और उस जगे पे डेलाइट में सन काफी तेज होता है यानी लाइट बहुत तेज आती है तो जो प्लांट्स है वो अपना स्टोमाटा उपन नहीं करना चाहते हैं क्योंकि इससे उनका जो वाटर है वो ज्यादा लॉस हो चाहेगा और वो अपनी वाटर को कम से कम लॉस करना चाहते हैं क्योंकि वहाँ पर जो रीजन है वो ड्राय बहुत रहता है बट इससे ही अपन को formation भी नहीं हो पाएगा इसलिए ये stomata को अपने night time में open करते हैं जिस time पे carbon dioxide इनके अंदर enter कर जाता है और stomata daylight में ये close कर देता है बात ये आती है कि अगर carbon dioxide रात में enter कर रहा है तो जो light reaction के products हैं जो calvin cycle और C4 cycle उसमें use होते हैं ATP और NADPH molecule as reducing agent and as energy source तो वो नहीं आ पाते हैं इस वज़े से ये carbon dioxide को रात में enter कर आते हैं बढ़ पूरा process रात को complete नहीं करते हैं क्योंकि process complete करने के लिए इन्हें energy की जरूरत है और reducing agent की जरूरत है ATP और NADPH जो केवल दिन में ही आ सकता है इनके पास तो इसलिए ये अपने light reaction और अपने cycle को दो phase में complete करते हैं ये light reaction daytime में ही करते हैं और food भी daytime में ही बनाते हैं बढ़ carbon dioxide को enter कराते हैं रात में क्याम plants में सारी desert के plants आ जाते हैं और orchids और opentia भी इसका example है झातव झाल झाल kanduशफ न्रीड़ प्ルाफ घ्याहा प्लापट है सकता है क्यों न्या है खलाओक जाते हैं जाए झाल तो यह cycle है cam plants का, इसमें भी C4 cycle जैसा ही होता है, बट इसका phase अलग होता है, यानि कि यह दो phase में complete होता है, जब carbon dioxide plants के cell में enter करता है, cam plants के cell में, तब उसे accept करता है first primary acceptor, phosphoenol pyruvate, और वो pep case enzyme की help से oxaloacetic acid का formation करता है, और oxaloacetic acid convert होता है, malic acid में या malate में, और वो malate जा करके store हो जाता है, इतना तक चो काम है, वो night में चलता है, इतना काम राद तक चलता है, जब stomata open रहता है, तब ही carbon dioxide अंदर enter कर पाता है, फिर जैसे ही सुबह होती है, वैसे stomata close हो जाता है, और जो malate पहले से ही vacuole में था, वो malate निकलता है, और उसका decarboxylation होता है, और उससे एक carbon dioxide निकलता है, वो carbon dioxide Calvin cycle में जाकर fix हो जाता है, और इसी cycle से glucose का formation भी होता है, यह question arise होता है, कि cam plants में क्या photorespiration हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि पूरे daytime में, जो stomata है, वो close रहता है, और उसके अंदर oxygen जो पहले से ही होगा, plant के अंदर भी तो oxygen होता है न, तभी तो बहार निकलता है, transpiration process से, तो उसके अंदर पहले का जो भी oxygen होगा, वो RUBP से add हो सकता है, और form कर सकता है, एक waste product, लेकिन यह जो cam plants होते हैं, इनकी नेट जादा होती है glucose बनाने की, तो यह photorespiration के उपर उतना ध्यान नहीं देते हैं, photorespiration होता है, मगर उतना नहीं, केवल यह अपने glucose बनाने से ही मतलब रखते हैं, इन अपने खाने से मतलब होता है,